माता वैश्णो देवी दर्बार जाने वाले यात्यों की फिर्ड लगातार बढ़ती जा रही है लंबी दूरी की ट्रेनों में पीव पेटिंग का ही टिकट मिल रहा है इसलिए भक्तों की इस परिशानी को देखते हुए रेलवे डेश शोशल ट्रेन की संचालन का फैसला किय केंट इस्टेशन निदेशक गौरोदिक्षित ने बताया कि वारांसी चंडीगर और श्रीमाता वैश्णो देवी कट्रा वारांसी के बीच विशेश ट्रेनों का संचालन किया जा रहा है ट्रेन नंबर 04211 वारांसी से 17 अगस्त को दोपहर 2.40 मिनट पर प्रस्थान करके अगले दिन सुबह 6.30 अमबाला कैंट और 7.20 मिनट पर चंडीगर पहुचेगी वापसी में 04212 चंडीगर से 18 अगस्त की सुबह 9.30 बजे प्रस्थान करके 17 अमबाला कैंट और अगले दिन देर रात 1.20 मिनट पर वाराणसी पहुचेगी बीच रास्ते ट्रेन पर रुकेगी इसी प्रकार दूसरी विशेश ट्रेंड नंबर 04624 कट्रा से 13, 20 और 27 अगस्त को रात 11.45 मिनट पर प्रस्थान करके अगले दिन सुबह 7.50 मिनट पर अमबाला कैंट और रात 11.55 मिनट पर वाराणसी पहुचेगी वरतमार में जो सावन का महिना चल रहा है और जो आने वाले तेवहार का सीजन है उसको मजदने रखते हुए यात्रों के सुधा के लिए उत्तर रेलो ने एक स्पेशल ट्रेन की तीन ट्रिप्स प्लान की हैं श्रीमाता वैश्मादेवी कट्रा स्टेशन के लिए जो की वा अंतर बैद की डिए उसंग अर्च की वेब साइट से टिकेट करा या असकता है वराजसी से और गाड़ी है वेगम पूरा एक्स्प्रेस तो उसमें एक्सर यात्रियों को टिकेट मिलने में दिक्कत होती है तो इसी को मद्देने रखते हुए ये ट्रेने चलाई गई है ताकि जिन यात्रियों को वैश्नो देवी जाना है वो इन ट्रेनों में कंफर्म टिकेट ट्राप्त कर सकते हैं